विजनेसमेन थे उन लोगों ने अपनी चाप विद्योसों में भी छोड़ी तो लेट सी दिस आप यहां देखेंगे कि जो फूट ग्रोइंग का बिजनेस था या जो दूसरी क्रॉप्स था वो बढ़्ल मार्केट में इन सभी कामों के लिए जो है कैपिटल चाहिए होता है क तो जो लार्ज प्लांटेशन थे वो बैंक से कर्ज ले सकते थे या मार्केट से कर ले सकते थे उनको मिल जाता था असाने से लेकिन वाट वोड़ दा हमबल पिजन जो गरीब किसान थे उनको पैसे कहां से मिलेंगे तो चलते हैं देखते हैं इंडियन बैंकर्स को इंटर ज़ारीपुरिश्रॉफ या नट्ट। कोटै चेटियर्स की कहानिया सुनी होंगी इनकी कहानियां जो हैं काफी फेमस हैं तो यह त्थे कौन या अगर आपने इनका नाम सुना थे तो यह उन लोगों में से सामिल थे जो कि biggest ग्रूप थे बैंकर्स के यह बैंकर्स ग्रूप के थे या फिर ट्रेडर्स भी थे बतलब साथ में दोनों काम करते थे यह लोग अग्रिक कल्चर को जो है फाइनस क्या करते थे और कहां करते थे सेंट्रल और सौथिस्ट एस्या की तरह यह इनके पास पैसे कहां आते थे तो या तो इनका खुद का फंड हुआ करते था या फिर यह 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 बॉरो कर सकते थे उधार ले सकते थे इनके पास एक ऐसा सोफिकेटिड सिस्टम होता था जिसमें पैसा जो है बहुत आसानी से मतलब इनका खुद का फुल सिस्टम था जिसमें वह पैसे बहुत आसानी से दे भी देते थे और पैसे लेते ले बापस भी ले सकते थे इंडियन ट्रेडर्स और मनी लेंडर्स जो थे यह लोग इरोपेन कोलोनाइजर को फॉलो करते हुए आफ्रीका पहुंच गया यह लो इसको सोरूम समझ सकते हैं जहां पर और यह लोकल चीज़े कौन खरीता था तो यह लोकल चीज़े वो लोग खरीते थे जो घुमने आते थे एक्चली हुआ यह था कि इस वक्त आते आते जो है अब जो अब जो यह था एक जगह से दुसरे जगह आना जाना जो था वो आसान हो गया था तो और यह आसान क्यों हुआ था यह आसान हो गया था क्योंकि अब जो सिपसे बगरा बन गया था वो काफी सेफ थे अब एक जगह से दुसरे जगह आने जाने लगा और यही टूरेट्स जो है जो इंपोरियाज होते थे वहां से लोकल चीज़े खरीदा करते थे इस तरह से जो है बर्ल लेबल पे आप देख रहे हैं कैसे ग्लोबलाइजेशन जो है धीरी धीरी से प्ले रहा है यह है टेस्ट जो है क्या क्या गुजरा तो यह बोलता है कि जो काम उसी दिया गया उसके लिए मैंने बहुत कोशिस की लेकिन फिर भी मैं उस काम को सीख नहीं पाया कुछ दिनों में क्या हुआ काम करते हुए इसके हैंड में प्रिछाले पड़ गया जिसकी बज़ेश से एक सब्ता तक काम पे नहीं जा पाया उसकी सजा यह हुई कि 14 डेज तक इसको जेल में डाल दिया गया न्यू जो इमिग्रेंट्स थे उनको जो काम दिया जाता था एक दिन के लिए वो टास्क रियल में बहुत हैभी हुआ करता था और कभी वो उसको यह दिन भर में कंप्लीट नहीं किय जा सकता था तो इसकी बदले या तो उसको पैनिश्मेंट मिलता था या जो बेज होता था उसमें से काट लिया जाता था और बहुत अच्छा नहीं होता था जिसकी वज़ए से यह लोग कभी भी फूल पेमेंट जो है नहीं ले पाते थे और बहुत तरीके से पैनिश्में थे उनका बहुत सारा जो टाइम था वो ट्रबल में ही बेज जाता था नाउ थैंक यू